कैप्टन अमरिंदर सिंह की खरी खरी, बोले जवानों की शहादत का दर्द नहीं समझ सकते नवजोत सिंह सिद्धू। pulvama aatanki hamla के बाद दिए गए बयान से पंजाब सरकार में मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू की मुश्किलें बढ़ गई है। विरोधी दल तो उनके खिलाफ पहले से ही मोर्चा खोले हुए बैठे हैं। वहीं अब उन्हीं की पार्टी के नेता और पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी सिद्धू के बयान से किनारा कर लिया है। अमरिंदर सिंह ने इसे सिद्धू का निजी बयान बताया है और उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी की लाइन इस पर अलग है। वहीं हम आपको बता दें, बातचीत में पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा है कि लोकतंत्र में सभी को अपनी बात कहने का अधिकार है और किसी को रोका नहीं जा सकता है। उन्होंने कहा कि सिद्धू से करतारपुर कॉरिडोर के वक्त भी पाकिस्तान न जाने के लिए कहा था, लेकिन वो नहीं माने। मुख्यमंत्री ने कहा कि कांग्रेस का स्टैंड इससे अलग है और पार्टी इस मुद्दे पर एकजुट है। वहीं हम आपको बता दें, कांग्रेस नेता ने कहा कि मैं एक सिपाही रहा हूँ और सिद्धू एक क्रिकेटर रहे हैं, इसलिए सिद्धू जवानों की भावनाओं को नहीं समझ सकते हैं। उन्होंने कहा कि मैं सेना में रहा हूँ और मुझे पता है कि जवानों की शहादत क्या होती है, लेकिन सिद्धू जवानों का दर्द नहीं समझ सकते हैं। वहीं हम आपको बता दें, कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा कि सिद्धू क्रिकेटर हैं और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री उनके दोस्त थे, वो उनके साथ क्रिकेट खेला करते थे। हो सकता है कि उनकी सोच इस मुद्दे को लेकर अलग हो, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि उनके मन में पुलवामा हमले को लेकर दुख न हो। पूरी पंजाब की जनता इसको लेकर दुखी है और चाहती है कि कोई कड़ा कदम उठाया जाए। वहीं पाकिस्तान और आतंकवाद के सवाल पर कैप्टन ने कहा कि जैश ए मोहम्मद को आईएसआई गाइड करती है। आईएसआई के चीफ है जनरल बाजवा, जिन्होंने इमरान खान को प्रधानमंत्री बनाया है। ऐसे में साफ है कि जैश का हर कदम पाकिस्तान सरकार के इशारों पर होता है। वहीं नवजोत सिंह सिद्धू ने pulvama aatanki hamla की निंदा करते हुए पाकिस्तान से बातचीत की और इशारा किया था। उन्होंने कहा था कि आतंक की कोई जाति, मजहब, देश या फिर धर्म नहीं होता है। उन्होंने कहा कि हमले को अंदाज देने वाले आतंकियों को जवाब मिलना जरूरी है। सिद्धू ने कहा कि आतंकवाद का स्थायी हल खोजा जाना चाहिए। वहीं पंजाब विधानसभा में सोमवार को सिद्धू के बयान पर जमकर हंगामा हुआ और अकाली दल के सांसदों ने उनका इस्तीफा मांगा। बजट सत्र के दौरान विधानसभा में सिद्धू के खिलाफ जमकर नारेबाजी हुई और उनकी फोटो जलाई गई। वहीं इसके बाद सिद्धू ने बाहर आकर बीजेपी को कटघरे में लिया और सवाल पूछा कि कंधार के बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में किसने आतंकियों को छोड़ा था। वहीं हम आपको बता दें, सिद्धू के इस बयान के बाद कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद ने कहा था कि ये पाकिस्तान के साथ बातचीत का वक्त नहीं है, बातचीत की बात करना तो बेवकूफी होगी। हमारे जवानों की शहादत बेकार न जाए, इसके लिए हमें कड़े कदम उठाने चाहिए। वहीं हम आपको बता दें, जम्मू कश्मीर में चौदह फरवरी को हुए आतंकी हमले में सीआरपीएफ के चालीस जवान शहीद हो गए थे।